Morning all of you. I am your English teacher Deepti Verma. आज मैं आपको class fifth cornerstone first chapter using the dictionary reading करवाने जा रही हूँ। आप प्लीज़ ध्यान से देखेंगे। चैप्टर नेम है यूजिंग the dictionary. Dictionary का यूज़ करना, कैसे इसका यूज़ किया जाता है। ओके, dictionary में जो वर्ड होते हैं वो अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज्ड होते हैं। अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज्ड होते हैं, इसका मतलब है कि जो स्पेलिंग आपको मिलेंगी वो आपको सबसे पहले ए वाली मिलेगी, फिर बी वाली, सी वाली, फिर डी वाली। ए से लेकर जेड तक आपको इसी फॉर्म में स्पेलिंग मिलती जाएंगी, इसी फॉर्म में वर्ड मीनिंग मिलती जाएंगी। मतलब जो आपको वर्ड ढूंढ रहे हैं वो आपको मिलते जाएंगे। क्लियर? ये जो पेज आपके सामने है, ये पेज लिया गया है Longman new junior English dictionary से। ये जो पेज शो हो रहा है आपके सामने, ये पेज लिया गया है Longman new junior English dictionary से। ओके, अब जो लेबल है यहाँ पर, जो लेबल वर्ड है वो आपको ढंग से पढ़ना है, ये पता करने के लिए कि ये जो dictionary है सिर्फ हमको मीनिंग नहीं बताती, इसके अलावा हमको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी वो देती है। क्लियर? Dictionary से हमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी मिलती है, जैसे इस वर्ड को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है, वो किस वे में यहाँ यूज़ होता है, ओके, उसकी क्या डेफिनेशन है, ये आपको सभी जानकारी इस पेज पर मिल जाएगी। जो लेबल्ड वर्ड है आप प्लीज़ ध्यान से देखेंगे, मैं आपको शो कर रही हूँ अभी। जैसे ही आप dictionary ओपन करते हैं, एक लेफ़्ट वाला पेज ओपन होता है, एक राइट वाला पेज ओपन होता है। लेफ़्ट वाले पेज पे जो ऊपर ही ऊपर वर्ड लिखा रहता है, जैसे यहाँ पर देखो करेक्ट लिखा हुआ है, वैसे ही वहाँ पे कोई वर्ड लिखा रहेगा। जैसे आप ए से सर्च किया तो ए वाला वर्ड मिलेगा और बी से किया तो बी वाला मिलेगा। ओके, जो लेफ़्ट साइड पे जो पेज शो करता, जो वर्ड शो करता है, वो ये दिखाता है कि वो इस पेज का फर्स्ट एंट्री वर्ड है। समझिए आप लोग, जो ये ऊपर वाला वर्ड है लेफ़्ट साइड अगर वो रनिंग, उसे बोलते हैं रनिंग हेड, अगर ये running head left side page पर है तो वो ये शो करता है आपको कि ये dictionary का फर्स्ट एंट्री वर्ड है। क्लियर? अगर यही रनिंग हेड आपको राइट पेज पे ऊपर ही ऊपर मिलेगा तो ये आपको रनिंग हेड शो करता है कि ये वर्ड आपका इस एंट-, जो एंट्री का लास्ट वर्ड है, इस पेज की एंट्री का लास्ट वर्ड है। क्लियर? रनिंग हेड ही शो करता है कि ये आपका फर्स्ट वर्ड है या आपका लास्ट वर्ड है। अगर लेफ्ट पे वो है तो ये आपको शो करेगा वो आपकी फर्स्ट एंट्री है पेज की, और राइट पेज पे वो है तो ये शो करेगा वो आपकी लास्ट एंट्री है वर्ड की। क्लियर? अब नेक्स्ट पढ़ेंगे हम लोग। ऊपर वर्ड लिखा है कन्विक्ट, देखो नीचे सेकंड नंबर पे आ जाओ, C O N V I C T. हम जब इसको प्रोनाउंस करेंगे कन्विक्ट, हमने यहाँ कन पे थोड़ा ब्रेक लिया फिर विक्ट बोला, तो जो कन्विक्ट है इसे हम बोलेंगे हेड वर्ड। क्या बोलेंगे हम इसे? Head word. Okay, हेड वर्ड मीन्स जो वर्ड स्टार्ट हो रहा है हमारा, यहीं से ये हमारा स्टार्ट वर्ड है, one of the words in the dictionary that is arrange in alphabetically order, जो अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में अरेंज्ड है। ओके, नेक्स्ट है हमारा, ये हेडवर्ड समझ आ गया आपको। आपको नेक्स्ट है हमारा, देखो सी ओ ओ के डैश ई, फिर हल्का डैश है, फिर आर वाई, कुकरी। देखो हमने पहले कुक बोला, फिर हल्का रोके, ब्रेक, हल्का स्टॉप होना थोड़ा सा, फिर ई, फिर री, कुकरी। तो ये हमारा बोलने का तरीका है। तो इसे जस्ट इसके नीचे देखो एरो लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर डेफिनेशन, डेफिनेशन, डेफिनेशन मीन्स होता है कि वो वर्ड को डिफाइन कर रही है कि उस वर्ड का मीन क्या है। कुकरी मीन्स होता है tells you what the word mean, इस वर्ड का क्या मीन है ये आपको डिफाइन कर रहा है। डेफिनेशन मीन्स होता है वर्ड को डिफाइन करना। क्लियर। नेक्स्ट देखो थर्ड एरो देखो कॉपरेट, कॉपरेट लिखा है, फिर जस्ट नीचे देखो एक एरो लगाया है और यहाँ लिखा है हमने कॉपरेटिंग। क्या लिखा dictionary में? कॉपरेटिंग। तो कॉपरेट से ही तो बनाए कॉपरेटिंग, कॉपरेट से ही बनाए कॉपरेटिंग। तो ये हो गया इसका present participle form cooperating. Okay, और अगर इसी कॉपरेट को पास्ट में बोलेंगे तो बोलेंगे, पास्ट में बोलेंगे तो कॉपरेटेड, मतलब कॉपरेट में ईडी लगा दिया, सेकंड फॉर्म आ गई। फर्स्ट में आईएनजी लगा दिया तो कॉपरेटिंग हो गया, और पास्ट में हमने ईडी लगा दिया, सेकंड फॉर्म आ गई। तो प्रेजेंट पार्टिसिपल में हो गया कॉपरेटिंग, कॉपरेट से ही बनाए कॉपरेटिंग, और ये पास्ट में हो गया कॉपरेटेड। तो ये कॉपरेट से ही बने हैं दो वर्ड, कॉपरेटिंग और कॉपरेटेड। तो इसे बोलते हैं डेरिवेटिव वर्ड्स। ओके, जो आपको ये बताते हैं tells you about word that are derived from the head word, कि ये जो वर्ड है वो हेड वर्ड से ही लिए गए हैं। हेड वर्ड मीन्स ऊपर वाला, जस्ट जो हार्ट में वो डार्क में लिखा है ना, वो आपका हेड वर्ड, इस हेड वर्ड से ही लिए गए हैं आपके ये डेरिवेटिव वर्ड। ओके, नेक्स्ट है आपका, देखो आपको मैंने बता दिया करेक्ट क्या है हमारा, रनिंग हेड हो गया, तो फोर आप क्लियर हो गए। एक तो आपका स्टार्टिंग में हो गया हेड वर्ड, सेकंड हो गया आपका डेफिनेशन, थर्ड हो गया आपका डेरिवेटिव, और फोर्थ है आपका प्रोनाउंसिएशन गाइड। ये क्या होती है, देखो एक वर्ड जो हेड वर्ड है उसके जस्ट बाद देखो एक ऑब्लिक लगा हुआ है, सी एक ऑब्लिक लगा हुआ है, ऑब्लिक के बाद देखो ये लिखा है एक स्मॉल में के और फिर उल्टा सी ऐसा कुछ लगा, डॉट लगा डी, ये इसे बोलते हैं हम प्रोनाउंसिएशन गाइड। फोनेटिक साउंड होते हैं ये, इन्हें बोलते हैं प्रोनाउंसिएशन गाइड। एक वर्ड को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है, कैसे उसको बोला जाता है। तो कॉड, देखो हल्का सा गैप, हल्का रुकना पड़ता है, कॉड, कॉड। तो जैसे इसको कैसे हम प्रोनाउंस किया है उसको हमने यहाँ लिख दिया प्रोनाउंसिएशन गाइड के रूप में। देखो ऑब्लिक के जस्ट बाद देखो लिखा है उल्टा जो छोटा सी, छोटा के सी, उल्टा वाला दो डॉट डी, इसे बोलते हैं pronunciation guide. Okay, see spelling pronunciation guide.
ये आपको शो करती है show the pronunciation of the word, उस वर्ड को आप कैसे प्रोनाउंस करते हैं, कैसे आप उसको बोलते हो। तो एक ही dictionary में आपको क्या मिल गया, उसका स्पेलिंग मिल गई, उसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं या वो किस वे में यूज़ हो रहा है, आपको सभी इसके मिल गया, डेफिनेशन मिल गई। ओके क्लियर। नेक्स्ट नंबर है हमारा, एक ही वर्ड देखो कॉर्क, सी ओ आर के कॉर्क है, ऑब्लिक लगा है, नेक्स्ट जस्ट, uh, लिखा है कॉर्क, देखो प्रोनाउंसिएशन गाइड बनी है उसकी, फिर ऑब्लिक लगा है हमारा, फिर लिखा है नाउन, क्या लगा है noun, N O U N noun. तो ये नाउन है, यहाँ जस्ट एरो लगा हुआ है, इसको बोलेंगे parts of speech, parts of speech. तो इसे यहाँ किस वे में यूज़ हुआ है तो ये बता रहा है आपको, नाउन के रूप में हो रहा है या वर्ब के रूप में यूज़ होगा या वो एडजेक्टिव के रूप में होगा, वो आपको ये लास्ट वाला शो करता है। क्लियर, ये हो गया आपका parts of speech. Okay, last में देखेंगे आप, लास्ट में देखेंगे करेक्ट लिखा है, करेक्ट के बाद जस्ट देखो ये आपके जस्ट वर्ब लिखी है, ये करेक्ट यहाँ पे वर्ब के रूप में यूज़ हुआ है। तो हर वर्ड के बाद लिखा है कि वो किस वे में यूज़ हुआ है, वो नाउन के रूप में यूज़ हुआ है या वो वर्ब के रूप में वो यूज़ हुआ है, तो ये आपको यहाँ शो करेगा। उसके बाद नंबर वन लगाया हुआ है, ये एग्जाम्पल दे रहा है करेक्ट को कैसे यूज़ कर रहे हैं हम। तो वर्ब यूज़ हो रही है इसमें सेंटेंस में, to make something right please correct the mistake, to make something right please correct the mistake, इस मिस्टेक को करेक्ट करो, तो वर्ब के रूप में यूज़ हो गया। करेक्ट किस रूप में यूज़ हुआ है, वर्ब के रूप में, तो वर्ब यहाँ लिखा हुआ है, तो वही वर्ब के रूप में करेक्ट यूज़ हो गया है, तो इसे बोलेंगे हम एग्जाम्पल सेंटेंसेस। ओके, एक सेंटेंस है एग्जाम्पल सेंटेंस। ये पिक्चर आपको क्लियर नहीं है तो मैं एक जस्ट एक फ़ोटो इसमें भी लगा दूंगी, तो ताकि आपको रहेगा कि उसमें आप क्लियर कर लेंगे क्या आपका, ये आपके लिए मैंने एक बनाया है। देखो ये हेडवर्ड है कन्विक्ट, जस्ट ऑब्लिक लगाया हुआ है, आप शो करें, देखो कन्विक्ट के बाद ऑब्लिक लगा है, ये आपका प्रोनाउंसिएशन गाइड है, एक ऑब्लिक है वो आपकी नाउन है, तो ये आपकी पार्ट्स ऑफ स्पीच है। देखेंगे आप, अगर वीडियो को आप ढंग से देखेंगे शुरू से लेकर लास्ट तक तो पूरा आप क्लियर हो जाएगा। आप बीच में ही पॉज कर देंगे, रुक जाएंगे, तो पहले समझ समझ के देखो कि मैं आ, आपको क्या बता रही हूँ, आप क्लियर कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद हेडवर्ड हो गया, फिर डेफिनेशन हो गई आपकी, फिर आपकी डेरिवेटिव हो गया, कहाँ से किससे क्या वर्ड बन सकता है। फिर आपका करेक्ट वर्ड जो भी है वर्ब के रूप में यूज़ हुआ है, तो देखो to make something right please correct this mistake, तो यहाँ पे यूज़ हो रहा है वो एग्जाम्पल का। ये जो ऊपर नाउन है वो है पार्ट्स ऑफ स्पीच के रूप में यूज़ हुई है, और जस्ट कन्विक्ट के ऑब्लिक में ये है वो आपका प्रोनाउंसिएशन गाइड है। आप इस पिक्चर को भी ढंग से देखेंगे, उसी पिक्चर में से यहाँ नोट किया है ताकि आपको कुछ समझ क्लियर हो जाए। ओके, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। आप ढंग से देखेंगे इस वीडियो को। आपको जो भी प्रॉब्लम हो आप कमेंट में डालेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you. Okay.